भारत का टीवी अखबार, मीडिया और पत्रकार कितना जातिवादी है, कितना धार्मिक क्रिमिनल है, इसका आप अंदाजा नहीं लगा सकते हैं। सोचिए, आज अटल बिहारी वाजपेयी की पुण्यतिथि थी, डेथ एनिवर्सरी, मीडिया ने जमकर चलाया। वही मीडिया पिछले कई महीनों से लालू और नीतीश में दरार है, वो लड़ रहे हैं। जयंत चौधरी अखिलेश यादव का साथ छोड़ रहे हैं, शरद पवार कभी भी अजीत पवार के साथ जा सकते हैं। मतलब रोज एक खबर। भाई साहब जो न लड़ना चाहे, लालू और नीतीश, जयंत और अखिलेश, अजीत पवार और शरद पवार, उसको भी लड़ा देंगे। वजह क्या है? वजह है लालू और नीतीश दोनों पिछड़े समाज से आते हैं, जयंत और अखिलेश ये भी बैकवर्ड कम्युनिटी से आते हैं, किसान जातियां हैं, और मराठा अजीत पवार और शरद पवार भी किसान कम्युनिटी से आते हैं। आप सोचिए, कल्पना कीजिए, इस देश में जितना सम्मान सवर्ण नेताओं को जीते जी और मरने के बाद मिलता है, किसी दलित पिछड़े आदिवासी नेता को मिलता हो तो मुझे बता दीजिए, मैं पत्रकारिता छोड़ दूंगा। इस देश में राजपूत नेताओं को भी सम्मान नहीं मिला, चाहे वो चंद्रशेखर हो, चाहे बीपी सिंह हो, चाहे अर्जुन सिंह हो। वजह, ये लोग सोशल जस्टिस के बड़े पैरोकार थे, सिपाही थे। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. मैं मीडिया का चरित्र समझा रहा हूं। आज आपको भले अजीत अंजुम, रवीश कुमार, साक्षी जोशी, अभिसार शर्मा ये सब समझा रहे हो कि भारत की जो मीडिया है वो धार्मिक हो गई है, धर्म के नाम पर नफरत फैला रही है। बात तो सच है, लेकिन इससे कहीं ज्यादा ये मीडिया जातिवादी है। भारत की समस्या धर्म कभी नहीं रहा, ये जातिवादी समस्या है। आप किसी भी धर्म के हो सकते हैं, लेकिन आपका शोषण इसलिए हो रहा है कि जो सिस्टम में बैठे हुए आप ही के धर्म के लोग, वो चाहते हैं कि आप जाति के आधार पर नीचे रहें। आपके लिए स्कूल, अस्पताल, पढ़ाई लिखाई, दवाई का इंतजाम न हो। लेकिन आप सोचिए कितनी बड़ी विडंबना है कि जो इस देश के सवर्ण लिबरल पत्रकार हैं वो भी पढ़ाई लिखाई, दवाई, शिक्षा, रोजगार, रिजर्वेशन के पक्ष में नहीं बोलते हैं। ये तमाम पत्रकार, आज टीवी अखबार की भाषा जरूर बदल गई है। आपको लगता होगा कि कुछ दलित नेताओं को मौका मिल रहा है बोलने का, नौकरियां नहीं है टीवी अखबार में दलितों के लिए, पिछड़ों के लिए, आदिवासियों के लिए, किसानों के लिए। हाँ, चूंकि टीआरपी घट रही है, लोग नहीं जा रहे हैं, तो उनके नेताओं को बैठाया जा रहा है और बाकायदा उनको ट्रोल भी किया जा रहा है। सोचिए, आज दिन भर वाजपेयी जी का डेथ एनिवर्सरी चला, उनका जो उनका जो मरणों जो उनकी जो मृत्यु हुई थी, आज पाँच साल हो गए। अच्छी बात है, देश के प्रधानमंत्री रहे, बीजेपी ने भारत रत्न भी दिया। यही वाजपेयी जी का भाषण था, अयोध्या समतल करना है। यही वाजपेयी जी थे जो कहते थे कि मेरे जूते में दो कांटे हैं, एक कांसीराम और एक मुलायम सिंह यादव, और दोनों को निकाल के फेंक दिया है। खैर छोड़िए, सबकी अपनी अपनी राजनीति है, अपने विद्रोही विरोधियों के लिए कोई कुछ भी कहता है, लेकिन सोचिए कि मीडिया कैसे इस देश के सवर्ण नेताओं को और खासकर ब्राह्मण नेताओं को राष्ट्रवादी और राष्ट्रीय नेता घोषित कर देता है, और किस तरह से इस देश के सबसे बड़े रसायन शास्त्री, जिनका कोई फैमिली बैकग्राउंड नहीं, साइकिल से उठ निकलते हैं और इस देश में बीएसपी जैसी पार्टी बना देते हैं, यूपी में चार बार सरकार बन जाती है। इस देश में तमाम नारे कांसीराम ने दिए, जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी भागीदारी, वोट हमारा राज तुम्हारा, नहीं चलेगा नहीं चलेगा, आरक्षण से लेंगे एसपीडीएम, वोट से लेंगे सीएम पीएम, और सोचिए ओबीसी रिजर्वेशन लागू करवा दिया। लालू यादव, सोचिए एक ऐसा शख्स जिसके घर में किसी को स्कूल जाने तक की अनुभव नहीं था, वो शख्स इस देश का मुख्यमंत्री बनता है बिहार जैसे राज्य में, और एक ही नहीं लगातार राजनीति में जमे हुए हैं, टीवी, अखबार, सीबीआई, इनकम टैक्स, ईडी के खिलाफ। मायावती, शिबू सोरेन, ये सब लोग वैसे लोग थे जिनका कोई बैकग्राउंड नहीं था, जिनके पास कोई पूंजी नहीं थी, जिनके बाप दादाओं की विरासत नहीं थी, सड़क से निकले संसद तक आए। चौधरी चरण सिंह, लेकिन क्या मजाल है कि मीडिया, देवीलाल, कर्पूरी ठाकुर, कितने नाम गिनाऊं मैं आपको, वो सारे के सारे किसान कम्युनिटी के नेता जिनको ये लोग नाम तक नहीं लेते। आपने देखा कभी चौधरी चरण सिंह जी की जयंती या डेथ एनिवर्सरी टीवी को मनाते हुए? आपने देखा कभी इस देश में किसी भी बहुजन नेताओं को टीवी चू शब्द करता हो? अरे बाबा साहेब अंबेडकर की जयंती भी नहीं मनाते हैं लोग, फूले और पेरियार को तो छोड़ दीजिए। तो इसीलिए कह रहा हूं, इस देश का जो मनुवादी मीडिया है वो दरअसल जातिवादी मीडिया है। धर्म के नाम पर तो अभी खेल शुरू हुआ है, अब तक तो जाति के नाम पर खेल चल रहा था और ये चलता रहेगा। सोचिए, मीडिया की माने तो एक दिन में लालू यादव और नीतीश कुमार के बीच लड़ाई करा दे। रोज दर्जनों अखबारों में लिखा जाता है, पन्ने रंगे जाते हैं। जयंत चौधरी और अखिलेश में, आज तो अखिलेश यादव ने यहाँ तक ऊब कर कह दिया कि नहीं नहीं, हमारा समर्थन तो योगी योगी आदि, योगी आदित्यनाथ करने वाले हैं, आप मान लीजिए। और सोचिए पवार और अजीत पवार के बीच किस तरह से रोज मीडिया, लेकिन पब्लिक देखिए, आपको ये पता है, आप मुझे बोलेंगे कि चलिए मीडिया के कहने से अगर ये लोग अच्छे हैं तो लड़ेंगे नहीं। दरअसल ये लड़ेंगे भी नहीं ना तो पब्लिक परसेप्शन बना दिया जाएगा। इस देश के मीडिया ने इस देश के S C S T O B C किसान नेताओं को भ्रष्ट, करप्ट, व्यभिचारी घोषित कर दिया बोल बोल के। इस देश की मीडिया इस देश के बहुजन नेताओं को उनके ही नज़रों में, उनके ही जनमानस के नज़रों में चोर और भ्रष्टाचारी घोषित कर देता है। और वही समाज जिस समाज के लिए वो भले हैं उनको नज़रों से गिराने लगता है। इसलिए चौधरी चरण सिंह कहते थे कि जब मीडिया मुझे खराब समझे तो समझना कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, और जब मीडिया मेरी तारीफ करे तो समझना मैं किसानों से कट गया हूँ। इसलिए राजेंद्र प्रसाद सिंह कहते हैं कि इस देश में आपके घरों, बीजेपी और आरएसएस दो हैं आपके घरों में, बीजेपी और आरएसएस का कार्यकर्ता, एक टीवी और एक अखबार, और इसमें सारे के सारे सवर्ण पत्रकार शामिल हैं। कोई कांग्रेसी हो सकता है, कोई बीजेपी हो सकता है, कोई प्रो मुस्लिम हो सकता है, कोई प्रो हिंदी हो सकता है, लेकिन प्रो मुस्लिम प्रो हिंदू भी एससी एसटी ओबीसी या आपके कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स किसानों के पक्ष में नहीं हो सकता। ये सबसे बड़ी विडंबना है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि सोचिए, आज आकाश आनंद बड़ी रैली कर रहे हैं, वो पंद्रह दिनों तक सड़कों पर रहेंगे। किसी टीवी अखबार ने आपको दिखाया? नहीं दिखाएगा। इसी को कहते हैं पॉलिटिकल किलिंग। आपके पास न टीवी है न अखबार है, जिसका गाय है वो अपने आप को दूध खिला रहा है। जो नेता सांप्रदायिकता के रथ पर सवार होकर प्रधानमंत्री की कुर्सी तक पहुंचा, जिस प्रधानमंत्री के दौर में संसद पर हमला हुआ, करगिल जैसे अटैक हुए, उस प्रधानमंत्री का तो गुणगान हो सकता है, लेकिन जिस देश ने, जिस अंबेडकर साहब ने इस देश में करोड़ों लोगों की ज़िंदगी बदल दी, महिलाओं की ज़िंदगी बदल दी, उसके लिए मीडिया में जगह नहीं है, क्योंकि उस समाज का पत्रकार नहीं है। इस देश में जिस आरक्षण ने करोड़ों लोगों की ज़िंदगी बदल दी, उससे नफरत है, क्योंकि मीडिया में बैठे हुए लोग इस देश के जो पावर सेंटर्स में जो जातिवाद गांव में था वो शहरों में आ गया है। जो media, judiciary, bureaucracy, college, university, business में, खेल में, स्पोर्ट्स में जो बैठे हुए लोग हैं, उनके दिमाग में जो जातिवाद भरा हुआ है वो अब कम से कम बोलते नहीं है, लेकिन निकला नहीं है। उनका स्वरूप बदल गया है, चाल चरित्र और चेहरा बदल गया है। अब वो और महीन जातिवाद करते हैं। पहले गांव में आपको भैंस नहीं, आपको चप्पल नहीं पहनने देंगे, खाट पर नहीं बैठने देंगे, खाना नहीं खाने देंगे, मूछ नहीं रखने देंगे, घोड़ी नहीं चढ़ने देंगे, सब तो दिखता था।
दिखते हुए जातिवाद से तो आप लड़ लेंगे, लेकिन उस जातिवाद से कैसे लड़ेंगे जिसमें आपके बच्चों का इंटरव्यू में नंबर काट लिया जाता है? उस जातिवाद से कैसे लड़ेंगे जब आपके बच्चों के दाखिले के समय कहा जाता है कि नया जाति प्रमाण पत्र लाओ? उस जातिवाद से कैसे लड़ेंगे जिस जातिवाद में आपके बच्चों का रिटर्न में नंबर काट लिया जाता है? उस जातिवाद से कैसे लड़ेंगे जिस जातिवाद में आपके बच्चों का क्वालिफाइंग मार्क्स से कम इंटरव्यू दिया जाता है? उस जातिवाद से कैसे लड़ेंगे जिस जातिवाद में आपके नेताओं को ही आपकी नज़रों में बेईमान और भ्रष्ट घोषित कर दिया जाता है? और उस जातिवाद से कैसे लड़ेंगे जिस जातिवाद में आपके पत्रकार, सोशल एक्टिविस्ट, बहुजन नेताओं को या तो जातिवादी कह दिया जाता है या उनको दरकिनार कर दिया जाता है। तो ये आपको समझना है, इस समाज को समझना है कि आपके लिए कौन ज़रूरी है। क्या आप उस मीडिया पर, टीवी अखबार पर भरोसा करेंगे जो रात दिन आपके नेताओं को कोसता है, जो आपके महापुरुषों को नाम तक लेना पसंद नहीं करता है, उन्हें गुमनामी में धकेल देता है? कौन जानता है देश में तिलका मांझी, सिद्धो कान्हो? कौन जानता है बिरसा मुंडा को? कोई जानने देता है? पंद्रह अगस्त गुजर गया, ये सब स्वतंत्रता सेनानी थे। उदा देवी पासी, झलकारी बाई, कोई नाम लेवा नहीं। इसलिए मैं कह रहा हूं इन पर भरोसा मत कीजिए। ये लेफ्ट हो सकते हैं, राइट हो सकते हैं, लेकिन ये कभी भी बहुजन समाज के साथ नहीं हो सकते हैं। ये प्रो हिंदू हो सकते हैं, प्रो मुस्लिम हो सकते हैं, ये सामाजिक सौहार्द की बात करेंगे, धार्मिक सौहार्द की बात करेंगे, क्योंकि इनको फायदा है। आप सोचिए इस देश में, लेकिन इन्हीं लोगों से कहिए कि आप स्कूल बनाइए, अस्पताल बनाइए, तो नहीं बनाएंगे। क्यों? क्योंकि गरीब पढ़ जाएंगे, लिख जाएंगे, तो समय बदल जाएगा। पूरे अमेरिका में, यूरोप में वर्ल्ड वार के बाद से कोई चर्च नहीं बन रहा है, लेकिन यहाँ आपको अब जानबूझकर धार्मिक झगड़ों में उलझाया जा रहा है। ये समझने की बात है, बहुत देर हो जाएगी इससे पहले, इससे उससे पहले अपने डेमोक्रेसी को बचाइए। और भारत में डेमोक्रेसी के लिए सबसे खतरनाक कोई है तो वो है इस देश का मीडिया, टीवी और अखबार और मनुवादी पत्रकार। आप बनाइए मंदिर अपने पैसे से, आप बनाइए मस्जिद अपने पैसे से, अपने ज़मीन पर कोई रोक रहा है, लेकिन सरकारी पैसे का, सरकारी ताकत का, सरकारी तंत्र का दुरुपयोग मत कीजिए। उसके लिए स्कूल, अस्पताल जरूरी है, ताकि आप किसी धर्म के हो, आप गरीब हैं तो आपकी ज़िंदगी बेहतर हो। गुरु नानक साहब से सीखिए, जिन्होंने कहा कि नो रेस नो कास्ट, सब बगल में बैठ के खाएं, ये होता है धर्म। पैगंबर साहब से सीखिए, जिन्होंने कहा कि पसीना सूखने से पहले मजदूर की मजदूरी मिल जानी चाहिए। बुद्ध ने कहा धरती पर कोई भगवान नहीं है।
ईसा मसीह सूली पर चढ़ गए। इन सब महान लोगों से प्रेरणा लीजिए और इस देश को बेहतर मुल्क बनाने के लिए आपको संघर्ष करना पड़ेगा, मजबूत बनाना पड़ेगा। और सबसे ज़्यादा उन लोगों से सावधान रहिए जो जातिवादी हैं, मनुवादी हैं, जो आपको धर्म के नाम पर लड़ा रहे हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, इसके नाम पर जो लड़ा रहे हैं वो दरअसल आपके आने वाले नस्लों का दुश्मन है। धर्म आपका बहुत ही निजी मसला है, आप किसी भी धर्म को मानने के लिए स्वतंत्र हैं, लेकिन सरकार का काम है, सत्ता का काम है पढ़ाई लिखाई, दवाई, सेना, देश की सुरक्षा, देश के नागरिकों की सुरक्षा, तब जाकर ये देश मजबूत होगा। इसलिए इस देश की बर्बादी का अगर कोई कारण है तो वो टीवी और अखबार, जो सबसे बड़ा जातिवादी है। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।